नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PARAG BOUTIQUE चैनल पर। दोस्तों आज देखिए मैं आपको इतने सारे blouse की कटिंग बताने वाला हूं। इनको हम बहुत ही आसान तरीके से आपको कटिंग सिखाएंगे आज। और देखिए मैं आपको एक जानकारी दूंगा, ना तो यहाँ पर इस स्केल की ज़रूरत होने वाली है, ना तो आपको फ्रेंच कर्व लगेगा और ना ही आपको ये ट्रेंगल लगेगा। इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी आज blouse cutting सीखने के लिए आपको, ना ही आपको ये टेप की ज़रूरत पड़ेगी। इस इंच टेप को हम कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं करेंगे और आपको blouse की पूरी कटिंग सिखाएंगे। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके पास क्या इंस्ट्रूमेंट है और क्या इंस्ट्रूमेंट नहीं है, तो आप blouse की कटिंग आराम से सीख सकते हैं। देखिए ये जो एक पुराना blouse है ना, इसके हिसाब से आपको blouse की कटिंग सिखाऊंगा। और जैसे कस्टमर हमारे पास आता है और कस्टमर कहता है कि ये blouse हमको बिल्कुल पूरा बरोबर बन रहा है, तो हमको पूरा blouse इसी के बराबर तैयार करना है। तो आपको आज एक ऐसा वीडियो देखने को मिलेगा कि जिसके बाद आप कभी भी नहीं कहेंगे कि blouse में कितने इंच बड़ा रखना है, कितने इंच छोटा रखना है। जैसे ये blouse है इसी के हिसाब से कटिंग कर लेना है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं blouse की कटिंग। पहले मैं क्या करूंगा, जैसे ये एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः blouse है और ये है छः blouse का अस्तर, एक दो तीन चार पाँच छः। तो हम क्या करेंगे, पहले दो अस्तर ले लेंगे, जैसे कि ये है, इन दोनों को हम आपको कटिंग करके दिखाएंगे, ठीक है। और फिर इन अस्तरों को पूरा इस पर रखकर कटिंग कर लेंगे। ये जो रहते हैं ना कपड़े, इन अस्तरों को कपड़े पर रखकर कटिंग करना होता है। तो हम आपको आज जो कटिंग सिखाएंगे इन दो कपड़ों पर सिखाएंगे और मैं आपको गारंटी देता हूं आज का वीडियो देखने के बाद आप blouse की कटिंग सीख जाएंगे। इसको हमने ऐसे खोल दिया है। ये एक एक मीटर अस्तर है और जिसका पना चौवालीस इंच का है। blouse भी बहुत बड़ा है, आप अभी देखना blouse को। मैं आपको बता दूं blouse की कमर ही चालीस इंच है। ये देखिए हमने दोनों अस्तरों को एक के ऊपर एक रख लिया है। अब यहाँ से क्या करेंगे, हम इस भाग को ऐसे रख लेंगे, ठीक है। ये देखिए हमने इसको ऐसे रख लिया है। अब आपको क्या करना है, ये blouse लेना है और इसका जो ऊपर वाला भाग रहता है ना, ये वाला ऐसे रख लेना है यहाँ पर। ये देखिए आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। ये फ्रंट का भाग हमने ऊपर रख लिया है। अभी ये चाक लेंगे हम, ये जो सिलाई है इस पर एक मार्क लगा लेंगे यहाँ पर एक मार्क लगा लेंगे और इस जगह भी एक मार्क हम लगा लेंगे। अभी देखिए ये दोनों आस्तीन को ऐसी बरोबर कर लेंगे हम। और यहाँ देखिए पीछे वाली जो सिलाई है ना, जब आप ऐसा हाथ लगाएंगे तो आपको पीछे वाली सिलाई ऐसे दिख जाएगी, ठीक है। मतलब बैक का आर्म होल यहाँ से कटिंग हुआ है, फ्रंट का आर्म होल यहाँ से कटिंग हुआ है। चलिए ये आपको समझ में आ गया होगा, यहाँ पर सिलाई है, ठीक है, जो हमारी आस्तीन की है। आपको बिल्कुल आराम से वीडियो देखने को मिलेगा, पूरा वीडियो देखना। इसके बाद आपको blouse cutting में कभी भी कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। यहाँ रखेंगे ऐसे और यहाँ पर ये देखिए इस जगह पर इतना रखना है आपको, दो से ढाई बोट के करीब, जो आगे अंदर मोड़ने के लिए रखेंगे हम। हम इन ब्लाउजों में भी तुरपाई की पट्टी देंगे, कैसे देंगे जो स्टिचिंग का वीडियो आएगा उसको ध्यान से देखना है। अभी देखिए ये रख लिया हमने ऐसे, यहाँ पर चाक का निशान लगाएंगे, ये लंबाई हो गई है। यहाँ पर एक चाक का निशान लगाएंगे और ये जो जगह है ना, यहाँ पर देखिए ये क्लियर लंबाई है। तो यहाँ से क्या करना है आपको, पहले मैं एक फ्रंट वाला मेन निशान लगाऊंगा। अभी देखिए यहाँ पर भी ये मार्क आ गया है जो सिलाई के हिसाब से है। अभी यहाँ लगाएंगे निशान और एक निशान ऐसे दो उंगल रखकर इधर लगा देंगे। ये हो गई हमारी दबाव, ठीक है, क्लियर समझ में आ रहा होगा। अभी यहाँ हाथ रखेंगे, ये जो सेंटर है ना इस जगह पर, तो अभी हमको पहला निशान कहाँ लगाना है, यहाँ पर। तो ऐसे लेंगे आप blouse को और देखिए यहाँ पर आपको blouse के आस्तीन की सिलाई दिखेगी। इस आस्तीन की सिलाई पर एक मार्क लगाएंगे, लग गया, और इस भाग को हटा देंगे। अभी देखिए यहाँ से इस मार्क से हम ऐसे सीधे निशान को उतार देंगे। इसका एक और तरीका है, मैं बता देता हूं आपको। जैसे इस भाग को हमने यहाँ रखा ऐसे वापस से, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ ऐसे पलटाएंगे तो ये देखिए सिलाई के ऊपर एक निशान लगा देंगे, फिर थोड़ा पलटाएंगे, ये सिलाई के ऊपर एक निशान लगा देंगे, फिर थोड़ा पलटाएंगे और इसी सिलाई के ऊपर निशान लगा देंगे और फिर ऐसे पलटाकर इसी सिलाई के ऊपर निशान लगा देंगे। ऐसे ही करते करते हम यहाँ तक निशान लगा लेंगे। ये भी एक तरीका है। और जिनको थोड़ा अनुभव है वो एक सेंटर का निशान उठाएंगे, ये निशान उठाएंगे और ये, ठीक है। लेकिन अगर आप बिल्कुल बिगनर हैं, नए नए हैं, तो ये जो मैंने तरीका बताया है इस तरह से आप मार्क लगा लेंगे। अभी हम करते हैं क्या, इसको हटाएंगे यहाँ से और यहाँ पर देखिए आधा इंच की हमको देना है मार्जिन। ये किसकी मार्जिन है, सिलाई की। तो ये आधा इंच की मार्जिन को ऐसे आपको लगा लेना है। आप किसी भी प्रकार की आस्तीन इस मेथड से कटिंग कर सकते हैं, आपका कभी भी आस्तीन बड़ी छोटी नहीं होगी, ठीक है। तो अभी आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको आस्तीन की कटिंग करके दिखाता हूँ।
ऐसे यहाँ रखेंगे, ऐसे इसको हटा देंगे, यहाँ पर रखेंगे इस प्रकार से, ऐसे ये हो गई। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर, यहाँ पर एक मार्क लगाना है और यहाँ पर एक मार्क लगाना है। तीन बोर्ड दूर से एक मार्क लगाकर ऐसे, और इस निशान से यहाँ मिला देना है, ठीक है, और यहीं से हमको यहाँ मिला देना है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा फ्रंट वाला भाग। यहाँ रखेंगे, ऐसे ले जाएंगे, ऐसे, तो ये फ्रंट वाला भाग हमारा कटिंग हो गया। अभी यहाँ पर एक जैसे छटका लगा लेंगे, ठीक है, एक छटका हम यहाँ पर लगाएंगे। ऐसे ही आप भी किसी भी साइज की आस्तीन को कटिंग कर सकते हैं। बस पुराना blouse मेजरमेंट का लेना है और जैसे हमने तरीका बताया है इसी तरह से कटिंग कर लेना है। हमने अब क्या किया हुआ है, ये जो बंद वाला भाग है ना, इसको अपनी तरफ रखा हुआ है, तो यहाँ रख लिया मैंने। और अब हमको क्या करना है, यहाँ पर एक मार्क लगाना है जो आधा इंच हमारा नीचे दबाव का होगा, ऐसे जो कमर में दबेगा ना वो। अब इस blouse को लेंगे, यहाँ पकड़ेंगे, यहाँ पर एक मार्क लगा लेंगे। ये है blouse की लंबाई, ठीक है। लेकिन अब ये जो कस्टमर है ना, इन्होंने हमसे कहा है blouse की लंबाई आधा इंच बढ़ाना है और गले की भी लंबाई आधा इंच बढ़ाना है। तब आप blouse की कटिंग कैसे करेंगे, चलिए बताता हूँ। यहाँ से हमारा दबाव का है और ये हो गया हमारा आधा इंच लंबाई में ज़्यादा, ठीक है। मतलब अब हमको लंबाई कहाँ से मेजरमेंट करना है, इस जगह से। अब ये blouse की लंबाई भी बढ़ गई, यहाँ मार्जिन भी हमारी आ गई। अब देखिए ये जो blouse है ना, ये यहाँ पकड़ना है और यहाँ से जहाँ पर भी सीधा जा रहा है, देखिए ऐसे यहाँ पर खिंचाव आपको नहीं मिलेगा। अगर आप ऐसे तिरछा पकड़ लेंगे तो ये खिंचा जाएगा, तो ध्यान रखना है। जैसे ये गले की पट्टी है इसकी सीध में है ना, यहाँ पर रखना है, इस भाग को यहाँ मिला लेना है ऐसे, ठीक है, और यहाँ रखना है और बढ़िया से खींच के भी रख सकते हैं अपन ऐसे, ठीक है, ऐसे। और यहाँ जो सिलाई का निशान है यहाँ पर लगाना है एक मार्क, और एक मार्क आधा इंच ऊपर लगाना है, ठीक। आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। यहाँ पर लंबाई का नाप है और ये हमारा मार्जिन दबाव, ठीक। अब इस गले को हमको क्या करना है, यहाँ पर भी हमारी एक सिलाई है जो कि शोल्डर की है। इस शोल्डर की सिलाई से इस शोल्डर की सिलाई को ऐसे मिलाना है, ठीक है, और यहाँ हाथ रखकर इसको ऐसे पकड़ लेना है। अभी देखिए इस भाग को यहाँ रखेंगे इस प्रकार से, ऐसे। देखिए कैसे रखना है, अभी आपको ध्यान देना है। ये जो मार्जिन का निशान है ना दबाव का, इसको ऐसे लगा लेना है और इस मार्जिन के निशान को भी ऐसे दोनों को आगे तक बढ़ा लेना है। ठीक है, दोनों निशान मैंने यहाँ तक बढ़ा लिए हैं। अब हमको क्या करना है, गला मेजरमेंट करना है। तो ये जो पीछे का भाग है ना, दोनों तरफ ऐसे सेंटर मिलाना है। ये देखिए ऐसे कमर का, ठीक है, और यहाँ पकड़कर इसको ऐसे रखना है। अब ये जो भाग है ना, इसको यहाँ रखेंगे नीचे वाली सिलाई वाला, और ये जो भाग है इसको यहाँ रखेंगे ऐसे, और यहाँ पर एक सिलाई का <clears throat> यहाँ पर एक मार्किंग लगा देंगे। देखिए मैंने यहाँ पर मार्किंग लगा दिया है। अब हमको क्या करना है, गले की गोलाई। तो देखिए अब आपको बताता हूँ गले की गोलाई। ये मैंने दोनों भाग ऐसे पकड़ लिए बरोबर, ये भाग को यहाँ पकड़ लिया है बरोबर बीच में। अब हमको ऐसे रखना है, ठीक है। पहला हमको कहाँ रखना है, इस जगह पर, जो नीचे वाला निशान है ना इस पर, क्योंकि ऊपर का तो मार्जिन का है, उसको छोड़ देना है। यहाँ रखेंगे, फिर यहाँ से ऐसे मिलाएंगे, ये देखिए मार्क पर, और आपका जो गला रहेगा ना ऐसे बरोबर आ जाएगा, ठीक है। जहाँ पर बरोबर आएगा वहाँ पर रखना है, ऐसे ज़्यादा अंदर नहीं रखना है, ऐसे ज़्यादा बाहर भी नहीं रखना है। आपको जहाँ पर मेजरमेंट का सीधा निशान आ रहा है वहाँ पर रख लेना है और यहाँ पर आराम से चौक के निशान लगा लेना है। ये देखिए मैंने ये चौक के निशान यहाँ पर लगा लिए हैं, ठीक है। और ये जो निशान है ना, ये हमारे गले का तैयार हो गया है। पहले आपको ऐसे ही करना है, पहले आधा इंच का दबाव छोड़ देना है। अगर लंबाई बड़ी छोटी करना है तो ऊपर निशान लगा लेना है, फिर यहाँ मेजरमेंट कर लेना है, लंबाई का यहाँ निशान लगाना है, मार्जिन का ऊपर। और देखिए अब इस कस्टमर को गला थोड़ा बड़ा चाहिए तो हम इस गले को इतना बड़ा कर देंगे, जहाँ का वहीं रहना है, बस इस जगह से हमको ऐसे बड़ा करना है, ठीक है। ये हो गया हमारा बड़ा गला। ऐसे ही आपको भी गले को बड़ा करना है। अभी देखिए यहाँ पर ऐसे लेंगे, ये निशान है ना हमारा, आस्तीन चढ़ी थी उसका निशान यहाँ है और ये गले का निशान है। अब हमको क्या करना है, जैसे ये हमारा कटिंग वाला निशान है, यहाँ से हमको आधा इंच छोड़ देना है इतना, और यहाँ पर इसको रखना है इस निशान को मिलाकर और ऐसे, ठीक है, ऐसे यहाँ पर, और यहाँ निशान लगाना है और ये आधा इंच की मार्जिन, ठीक है। बिल्कुल क्लियर समझ में आ रहा होगा मेरे हिसाब से, ठीक है। ये हो गया। आप देखते हैं नीचे की तरफ, तो नीचे की तरफ के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ऐसे मार्क लगाना है यहाँ पर, ठीक।
अब ये जो नीचे का निशान है ना, ये जैसे आस्तीन की यहाँ से चढ़ी आस्तीन और ये कमर का, इस भाग को हम यहाँ रखेंगे ऐसे, ठीक है। ये रख दिया मैंने और ये सिलाई का निशान है, इससे आधा इंच ऊपर हमारा मार्जिन का निशान है, तो इस मार्जिन के निशान को हम ऐसे लगा देंगे, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ देखिए, अब हमको क्या करना है, इस निशान पर हम बैक की कैसे लंबाई लगा, हम बैक की चौड़ाई कैसे निकालेंगे, इस गले को यहाँ ऐसे पकड़ लेंगे, ध्यान देंगे जहाँ पर आस्तीन की सिलाई ख़त्म हो रही है ना, वहाँ से ऐसे सीधा, ठीक है, ऐसे रख लेंगे हम। यहाँ पर हमारा आधा इंच का दबाव है, इसको छोड़ देना है, ऐसे बराबर रखना है। और यहाँ पर ये देखिए इस जगह पर ये हो गया हमारा बैक का मार्क, ठीक है, और ये दबाव का, ठीक है। अब हमको ऐसे ही क्या करना है, यहाँ से ये निशान है, इस निशान से ऐसा मार्क लगाना है और थोड़ी सी गोलाई मिला देना है। ये देखिए ये हो गई हमारी बैक की मार्किंग। अभी आपको बताऊं मैं, इस आर्म होल को लेना है हमको ऐसे, ठीक है, इसे बराबर खींच के रख लेंगे, इसको ऐसे मोड़ेंगे, आधा इंच अंदर से इसका निशान लगाएंगे। देखिए आधा इंच अंदर, क्योंकि मार्जिन हमने ऊपर छोड़ दी है, तो ये आधा इंच अंदर से ऐसे मार्क लगेगा ऐसे, ठीक है। ये देखिए कितना आया है, बिल्कुल परफेक्ट आपका blouse आ जाएगा। अब हम लगाएंगे नीचे का निशान। नीचे का निशान कैसे लगाना है, इस blouse को लेना है, इसका हुक लगा लेना है, यहाँ पर पकड़ना है, ऐसे मिलाना है इसको, ये देखिए बरोबर से, और यहाँ रख लेना है ऐसे कर कर। यहाँ पर एक निशान लगाएंगे हम, यहाँ पर ये सवा इंच का डॉट देंगे हम, जो सेंटर में डॉट रहेगा ना वो, और यहाँ से तीन बोट यानी डेढ़ इंच, ठीक है, डेढ़ इंच का ये मार्जिन, ये मार्जिन डेढ़ इंच की, और ये जो है ना डॉट के लिए है। तो डॉट कैसे लगाना है, चलिए मैं इसको कटिंग करने के बाद आपको बताता हूँ। यहाँ पर छटका लगा लेंगे, यहाँ से आस्तीन चढ़ेगी हमारी। इस गले को हम कटिंग कर लेंगे।
ये हमारा गला कटिंग हो गया है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा ध्यान देंगे, इस जगह पर लगभग पॉइंट सेवन फाइव यहाँ से ऊपर कर लेंगे और इसको थोड़ी दूर तक कटिंग करना है ऐसे। अभी देखिए इसको दोनों को ऐसे रखना है यहाँ पर, ठीक है, ये रख लिया मैंने और यहाँ पर एक निशान लगाएंगे, ऐसे रख लेंगे। यहाँ पर जो तीन बोट हमने मार्जिन छोड़ी थी ना उसको छोड़कर, और यहाँ पर छटके का निशान लगाएंगे और ऐसे रखकर यहाँ पर लगा लेंगे हम डॉट का निशान। यहाँ पर सवा इंच का डॉट देना है आपको ऐसे, बस। अब ये बैक की कटिंग मेरी तैयार हो गई है। तो अब देखते हैं इसकी साइड का भाग हम कैसे कटिंग करने वाले हैं। इस चीज़ को हटा देंगे। आपको साइड भाग भी तो कटिंग करना है, तो साइड भाग हम इस प्रकार से कटिंग कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, चलिए बताता हूँ। यहाँ से सीधा मार्क लगा लेंगे नीचे तक, ठीक है। अभी इस भाग को लेंगे, यहाँ पकड़ेंगे और ये देखिए ये वाला, ये है नीचे की सिलाई, जो कटोरी के बाजू का भाग रहता है ना, उसकी सिलाई है ये वाली। और ये आस्तीन चढ़ाई ना हमने, उसकी सिलाई है। इसको यहाँ रखेंगे, ऐसे आधा इंच का निशान लगाएंगे और ये भाग को आधा इंच के निशान पर रख लेंगे। यहाँ पर भी रखेंगे ऐसे बरोबर से, और यहाँ पर निशान मैंने लगा लिया। आधा इंच मेरा नीचे दबाव का रहेगा। तो अब यहाँ से क्लियर हो गई, ये क्रॉस पट्टी है मेरी और ये साइड के भाग के सिलाई है, है ना। अब हमको क्या करना है, जब भी अपन फ्रंट कटिंग करते हैं ना, तो यहाँ से देखिए ऐसे सीधा लगाना है निशान और इस निशान से इसको मिला लेना है। और ये जो बीच का भाग है ना, यहाँ पर गुलाई दे देना है। ये पौन इंच अंदर गुलाई लगती है, ठीक है। तो ये निशान अपने को पूरा कर लेना है, ये भी निशान अपने को पूरा कर लेना है यहाँ तक, ठीक है। अब देखते हैं इसकी हम कटोरी कहाँ से रखेंगे। ऐसे लेंगे, ये जो शोल्डर का निशान है ना, ये वाला जो शोल्डर की सिलाई है, और ये है कटोरी की सिलाई, ठीक है। इन दोनों सिलाई को ऐसे रखना है, यहाँ से आधा इंच ऊपर छोड़ देना है। जो सिलाई मार्जिन हमने छोड़ी है ना, उसका ध्यान रखना है। इसको छोड़ दिया, इसको यहाँ रख लिया और इस भाग को यहाँ रखना है, और यहाँ रखकर यहाँ पर हमने निशान लगाया। अब यहाँ हमको आधा इंच की मार्जिन देना है, जो दबेगा ना हमारा कटोरी में वो वाला। क्लियर आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर इस निशान को हम ऐसे पक्का कर लेंगे।
ऐसे। यहाँ पर भी अपन निशान एक उठा लेंगे, बताऊंगा ये क्यों उठाना है। ऐसे हमने इसको पक्का कर लिया है, अभी इसको यहाँ रखना है, ठीक है। अब हमको ये जो साइड का भाग है ना, जो कटोरी के साइड का भाग है, ये यहाँ से कटोरी जुड़ी हुई है हमारी और ये साइड की सिलाई है, ये देखिए ये वाली। अब यहाँ क्या करना है, हमको साइड में कुछ भी नहीं छोड़ना है, ठीक है ना। हमको यहाँ ऐसे रखना है, इस तरह से इस सिलाई के ऊपर मिला करके रख दिया मैंने। ये यहाँ रखेंगे हम और यहाँ से एक निशान और ये अंदर का दबाव वाला निशान, ठीक है। और ये जो निशान है ना, यहाँ से इसको सीधा कर लेना है, यानी ये जैसे जा रहा है ना वैसे ही, ऐसे ऐसे सीधा नहीं करना है। यहाँ से कैसे जा रहा है इस तरफ। एक और तरीका है इसका, ऐसे रखेंगे चार बोट यहाँ और चार बोट यहाँ पर, तो यहाँ पर ये आ जाएगा। इसको यहाँ निशान लगाएंगे जहाँ से हम कटिंग करेंगे, ठीक है। अभी देखिए इस जगह पर से निशान कैसे उठाना है। यहाँ लेंगे कटोरी का, ये है हमारा सेंटर वाला भाग। इस भाग को यहाँ पकड़ना है और इसको ऐसे खींचना नहीं है, बस साधारण सा रखना है। यहाँ रख लेंगे। देखिए यहाँ पर भी मैंने आधा इंच मार्जिन दबाव की छोड़ दी और यहाँ पर भी देखिए ये यहाँ पर बरोबर आ गया है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ से हमको नीचे वाला निशान लेना है, ये वाला और ये वाला, तो यहाँ पर भी हमारा मार्जिन दबाव है ना आधा इंच का। अब ये जो साइड का पार्ट रहेगा इसमें कोई मार्जिन दबाव अपने को नहीं देना है अलग से, तो कुछ नहीं करना है। यहाँ से यहाँ मिला लेना है ऐसे, और यहाँ से अपने को यहाँ मिला लेना है, ठीक है। ये हो गया हमारा साइड पार्ट। और साइड पार्ट कटिंग करने के बाद आपको बताऊंगा कटोरी कैसे कटिंग करना है। यदि आपने कभी भी blouse नहीं कटिंग किया है तो इस तरीके को आजमा लीजिए, आपका blouse 100% परफेक्ट फिटिंग आएगा। चलिए इसका साइड पार्ट कटिंग करते हैं, फिर आपको बताता हूं कि कटोरी की कटिंग और क्रॉस पट्टी की कटिंग कैसे करेंगे। अभी देखिए यहाँ पर ये कपड़ा रखेंगे ऐसे, यहाँ से हमने बैक की कटिंग की है ना, तो अब ये जो कपड़ा है ना इसको यहाँ ऐसे पकड़ना है ऐसे, और इसको यहाँ रख देना है सीधा। ये देखिए मैंने इसको यहाँ पर रख दिया है सीधा, और इसको अब कुछ नहीं करना है अपने को, ऐसे रखना है, ऐसे मारना है ऐसे, ठीक है। ये लग गया। अभी आपको बताऊं थोड़ा सा आपको क्या करना है। निशान कहाँ पर आया है हमारा मेन सिलाई वाला, ये देखिए यहाँ पर, जहाँ पर हमारा निशान आएगा ना, और एक मेन निशान कहाँ आया है हमारा, यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ लगाएंगे निशान और ऐसे, ठीक है, बाहर यहाँ से पाव इंच बाहर करना है बस, ठीक है। बाकी देखिए यहाँ पर निशान आ गया है हमारा ऊपर के दबाव का। जब आप, अभी आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन जब आप blouse cutting करेंगे तो ये मार्क पूरे तैयार आपको दिखने लग जाएंगे। देखिए मैं यहाँ से इसको निशान लगा लूँगा, ये हमारा दबाव वाला निशान है, ये हमारा मार्जिन वाला निशान है, और यहाँ पर देखिए ये अंदर वाला निशान दिख रहा है और ये बाहर वाला, ठीक है। इसी प्रकार से आपको भी सारे निशान दिख जाएंगे, ये देखिए ऐसे, ठीक है। अभी देखिए ये दिख रहा है आपको कटोरी वाला निशान, इस निशान को ऐसे लगा देंगे। अब देखिए कितना आसान है ये साइड को पार्ट को कटिंग करना। आप लोगों को कई बार बहुत दिमाग लगाना पड़ता है इस पार्ट की कटिंग करने के लिए, लेकिन ये एक देखिए ये जो साइड वाला पार्ट है ना, इसकी कटिंग करने के लिए आपको बहुत दिमाग लगाना पड़ता है, लेकिन ये जो मैंने तरीका बताया है ना, ये बिल्कुल आसान तरीका है। इस प्रकार से आप किसी भी साइज की कटोरी blouse का साइड पार्ट कटिंग कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर से कटिंग करेंगे। अभी देखिए दोस्तों ये हमारा साइड पार्ट कटिंग हो गया। अब हम इसकी कटोरी कटिंग करेंगे और देखिए बहुत आसान तरीके से। ये देखिए कटोरी कटिंग के लिए आपको क्या करना है, हमेशा ये जो आस्तीन निकलती है ना, इस भाग में आपको हमेशा कटोरी की कटिंग करना है। तो कटोरी की कटिंग के लिए हमको लगेगा साइड वाला पार्ट। अभी यहाँ रखेंगे हम ऐसे, आपको मालूम है ये भाग हमारा सीधा है, ये भाग हमारा आड़ा है, यानी ये सीधा कपड़ा है, ये आड़ा कपड़ा है। कभी भी हमको सीधे कपड़े पर कटोरी को कटिंग करना है और बीच में जो आता है ना वो उरेब भाग आना चाहिए, ठीक है। तो उरेब भाग के लिए यहाँ से हम सीधे निशान एक ऐसे लगा लेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो भाग है ना इसको यहाँ जमाएंगे। देखिए मैंने बिल्कुल आराम से इस पर लगा दिया है। इसका जो सेंटर आता है ना, ये वाला सेंटर यहाँ पर रखना है, ठीक है। ये मैंने रख दिया है। अब मैं क्या करूँगा, इस निशान को क्लियर उतार लूँगा। यहाँ लगाएंगे ऐसे। और यहाँ पर ये ऐसा आया है ना, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर मार्जिन हम साइड में एक्स्ट्रा नहीं देंगे, तो हम इसी मार्जिन से एक बोट नीचे यानी पौन इंच नीचे उतार लेंगे निशान को। ध्यान रखना है कितना उतारा है, पौन इंच नीचे। अब यहाँ पर हमको कटोरी तो हमने यहाँ से कटिंग की थी ना, अब हमारे पास क्या बचा है, फ्रंट वाला गला, ठीक है। तो ये हुक को खोल लेंगे ऐसे ऐसे रखेंगे और ये जो कटोरी वाला गला है ना, इसको हमको यहाँ रखना है। जैसे हमारे कस्टमर का blouse रहता है ना, वैसे ही हमको रखना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से निशान को नीचे लेंगे, यहाँ पर आधा इंच का दबाव का निशान लगाएंगे और यहाँ से देखिए ये जो निशान है ना कटोरी का, इसको यहाँ रख देंगे और ऐसे रख लेंगे, ठीक है। जितना ये घूम रहा है ना, बस उतना ही घुमाना है आपको, ना तो ऐसे सीधे रखना है और ना ज़्यादा ऊपर रखना है। जितना ये घूम रहा है उतना ही घुमा करके आपको ऐसे रख लेना है। अभी इस निशान को हम क्लियर कर देते हैं ऐसे, ठीक है। ये हो गया हमारा निशान कंप्लीट। यहाँ पर एक निशान लगाएंगे और आधा इंच का दबाव, ठीक है। आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि हमने इस कटोरी को कैसे निकाला है, क्लियर दबाव सहित, ठीक है। अभी मैं इस भाग को हटा दूंगा यहाँ से और आप देखिए कितने आसान तरीके हैं कटोरी blouse के कटिंग के। ये जो निशान जैसे जा रहा है ना सीधा, ऐसे ले जाइए ऐसे, ठीक है। क्लियर समझ में आ गया होगा। अब हमको निकालना है इसकी डॉट की लंबाई। कैसे निकालेंगे डॉट की लंबाई, ये लेंगे वही हुक वाला पार्ट हम ऐसे, ये है कटोरी। अब कटोरी की ये डॉट है ना जहाँ पर, इसको पकड़ेंगे हम और ये जो सिलाई है ना गले के दबाव वाली, इसको पकड़ेंगे हम और देखिए यहाँ रखेंगे। ये जो सिलाई वाला नीचे का निशान है ना, यहाँ रख लेंगे ऐसे और यहाँ से सीधा, ठीक है। इसको खींचना नहीं है, नहीं तो ये क्या है उरेब है, ये ऐसे खींच जाएगा। इसको खींचना नहीं है आपको, ऐसे रख लेना है बरोबर से। यहाँ एक मार्क लगाना है, ये आ गया मेरे डॉट की लंबाई, ठीक है। अब डॉट के नीचे के भाग की लंबाई हम कैसे रखेंगे, ऐसे रखेंगे वापस, और यहाँ पर ये डॉट की लंबाई और ये आधा इंच का मार्जिन जो दबेगा ना हमारा कमर में, वहाँ का, जैसे हमने यहाँ मार्जिन छोड़ा है वैसे यहाँ पर मार्जिन आ गई है, ठीक है। अभी हमको क्या करना है, यहाँ पर ये जो निशान है इसको हमको यहाँ मिला लेना है ऐसे, ठीक है, अभी सामने का भाग देखते हैं हम। ये जो कटोरी हुक हाई की पट्टी है ना, इसमें यहाँ पर क्रॉस पट्टी लगी है ना ये वाली, और ये वाला गले का भाग है। तो इस क्रॉस पट्टी को हमको यहाँ रखना है ऐसे। देखिए ये जो अंदर वाला निशान है ना, इस पर रखना है यहाँ पर, और ऐसे खिंचाव नहीं देना है कहीं पर भी, ऐसे। ठीक है, और यहाँ पर देना है मुझे आधा इंच की मार्जिन। बस इसमें यहीं पर आधा इंच की मार्जिन देना है, इस तरफ नहीं देना है। ठीक है, तो अब ये जो मार्जिन का निशान है यहाँ मिलाना है ऐसे। ठीक है, ऐसे। अब ये बात आपको क्लियर समझ में आ गई होगी। अब देखिए आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये डॉट सेंटर में आया नहीं आया, क्या होगा, है ना। तो मैं आपको इसका तरीका बताता हूँ। आपने अगर इस प्रकार से पूरी मार्किंग लगा ली है, अगर वीडियो समझ में नहीं आए तो वीडियो को पीछे कर कर देख लीजिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। और फिर भी अगर समझ में नहीं आए तो आप दो तीन बार वीडियो को रिवर्स करके देखना, आपको पूरी पूरी चीज़ें क्लियर समझ में आने लग जाएगी। जल्दी नहीं करना है क्योंकि इतना बड़ा मेथड आपको सीखना है, हर blouse को आसानी से कटिंग करना है, तो इस मेथड को सीख लेना है। अभी मैं इसको कटिंग करता हूँ। ये देखिए मैंने थोड़ी सी लाइनिंग बाहर करके कटिंग किया है। अभी मैं आपको बताऊं, जब भी आप इस प्रकार से blouse cutting कर लेते हैं ना, तो यहाँ पर इतना पाव इंच अंदर इस निशान को सीधा कट कर देंगे ऐसे। ये जो ज़्यादा गुलाई का भाग आता है ना, तो जब हम जोड़ते हैं ना तो यहाँ पर थोड़ा उठ जाता है, लेकिन ये जो भाग हम कटिंग कर देते हैं ना तो ये उठना बंद हो जाता है। मैं जब सिलाई करूँगा ना तब आपको बताऊँगा कैसे उठना बंद होता है। अभी ये हो गया। अब हमको निकालना है डॉट। ठीक है, तो यहाँ पर रखेंगे ऐसे, इस भाग को रखेंगे यहाँ पर, देखिए, और ये जो दिख रहा है आपको सेंटर, इसको मिलाना है आपको ऐसे। अभी देखिए आपको क्लियर समझ में आएगा। यह एक हमने अनुमानित निशान उठाया था, लेकिन अब यहाँ पर से सेंटर अपना ऑटोमेटिक आ जाएगा। दोनों तरफ कटोरी इतनी बरोबर से दबाव में आ जाएगी। ठीक है, तो इस निशान को यहाँ ले लेंगे हम ऐसे, और ये दोनों को बरोबर कर लेंगे थोड़ा सा इस प्रकार से। अभी देखना है यहाँ पर, ये है ना हमारी कटोरी, ये ये वाला भाग, ठीक है, ये सिलाई और ये हुक की सिलाई, इन दोनों को हमको ऐसे बरोबर रख लेना है। ये रख लिया हमने बरोबर, क्लियर समझ में आ गया। ये बाहर का भाग है, इसको छोड़ देना है, ये दोनों। और अब आपको क्या करना है, इन दोनों भागों को हमको यहाँ पर, ये है ना जो दबाव का मार्जिन का छोड़कर यहाँ पर रख लेना है ऐसे, और इस भाग को यहाँ रखना है ऐसे। अभी देखिए यहाँ रखा हमने, लेकिन हमको कटिंग कहाँ करना है, थोड़ा सा अंदर से, पाव इंच अंदर। क्यों करना है मालूम है? क्योंकि ये जो भाग रहता है ना ये छोटा होता है, और अगर ऊपर देखेंगे तो ये थोड़ा बड़ा होता है, तो थोड़ा सा अंदर निशान करके यहाँ पर छटका लगा लेंगे, ठीक है। अब ये मार्जिन दबाव सहित हमारी कटोरी बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगी। यहाँ से इस निशान को हमको ऐसे लगा लेना है, ठीक है। अब ये हो गया हमारा कटोरी का टक्स। ये देखिए दोस्तों, ये कटोरी का टक्स हम ऐसे लगाएंगे, यहाँ पर ये पैक कर दिया हमने और ऐसे, ठीक है। ये कटोरी का सेंटर आ जाएगा। blouse कितना भी बड़ा हो कितना भी छोटा हो आपका बिल्कुल परफेक्ट उतर जाएगा। ये देखिए, अब इस बैग को लेंगे, यहाँ रखेंगे हम इस प्रकार से, और यहाँ पर एक निशान लगाएंगे। ऊपर के पार्ट का हमने यहाँ पर दबाव दे दिया है, तो सिर्फ अब हमको क्रॉस पट्टी में ही दबाव देना है। तो हमारी क्रॉस पट्टी यहाँ से कटिंग होगी। ये जो बैग है इसको यहीं रख लेंगे ऐसे बरोबर से, इस प्रकार से, और यहाँ पर निशान लगा लेंगे। इतना बड़ा हम रख लेंगे फ्रंट के तरफ का, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। अभी हमको क्या मेजरमेंट करना है, अभी हमको मेजरमेंट करना है ये क्रॉस पट्टी कितनी रखी है, इसको यहाँ रखेंगे, आधा इंच नीचे दबाव का और आधा इंच ऊपर दबाव का हम छोड़ देंगे। देखिए ये हमने ऊपर रख लिया। अब इसको हम यहाँ से ऐसे मार्क लगा देंगे। इसका एक और तरीका है, जैसे यहाँ रख लेंगे, थोड़ा सा ऐसे मिलाकर अगर गोलाई में देना है तो यहाँ पर ऐसे और इस प्रकार से। यह हो गई हमारी क्रॉस पट्टी की कटिंग। अब देखिए इतना आसान तरीका है blouse की कटिंग का। इसको हमने यहाँ रख लेना है ऐसे, इस भाग को हम यहाँ रख लेंगे ऐसे। ये जो साइड पार्ट है ये देखिए यहाँ रखा गया बरोबर उसी की जगह पर।
और ये देखिए ये यहाँ रखा जाएगा बरोबर इसी जगह पर, जो ये डॉट का है ना एक्स्ट्रा, ये यहाँ पर अंदर बंद हो जाएगा। तो ये ऐसे आ गया। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी दोनों की मार्जिन दबाव है, यहाँ पर भी दोनों मार्जिन दबाव है, यहाँ पर भी देखिए इसकी और इसकी दोनों की मार्जिन एक्स्ट्रा आ गई है। अभी ये आस्तीन है हमारी, तो ये भी कटिंग हो गई है। अभी देखिए कोई बड़ी बात नहीं है, जितने सारे भी blouse रहेंगे आपके पास 10, 12, 15, 20, 25, कितने भी blouse हो, इस फर्मे को रखना है और कटिंग कर लेना है। बहुत आसान तरीका है। तो चलिए इसके बाद में जो नेक्स्ट video बनाऊंगा ना, तो आपको बताऊंगा इसको कपड़े पर रखकर कटिंग कैसे करेंगे, और कपड़े पर रखकर जब हम कटिंग करेंगे तो उसके बाद इसकी स्टिचिंग कैसे करेंगे। तो आपको दो blouse की स्टिचिंग बताने वाला हूं और बहुत बारीक बारीक आपको जानकारी देने वाला हूं, तो video के साथ बने रहिएगा। और दोस्तों video पसंद आए तो लाइक कर देना, बहुत मेहनती video है। और चैनल पर अगर पहली विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, ऐसी कई अच्छी अच्छी जानकारी आगे देने वाला हूं। तो उसके लिए नोटिफिकेशन आपको आ जाए तो इसके लिए बेल आइकन का बटन अवश्य दबा लेना ऑल के ऑप्शन के साथ। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।